Sunday Campus के इस संस्करण में हम आपको ले चलते हैं गिधवा परसदा पक्षी विहार। यहाँ प्रतिवर्ष हजारों की संख्या में विदेशी पक्षी आते हैं। इनमें से कुछ तो ऐसे हैं जो विलुप्त होने की कगार पर है। गिधवा और परसदा नांदघाट से आठ किलोमीटर दूर मुंगेली रोड पर स्थित है। इनके आसपास के जलीय क्षेत्रों में पक्षियों का डेरा वैसे तो हमेशा ही लगा रहता है, पर नवंबर से फरवरी के बीच यहाँ देशी विदेशी पक्षियों का मेला सा लग जाता है। गांव वाले इन पक्षियों की हर संभव हिफाजत करते हैं। यहाँ तक कि इन पक्षियों का शिकार करने पर हजार रुपये का दंड भी लगाया जाता है। गांव में इक्यावन एकड़ में फैला एक लगभग 400 वर्ष पुराना तालाब है। इसके साथ ही करीब 200 एकड़ में फैला गिधवा जलाशय भी है। यहाँ से लेकर परसदा और नगदा गांव के जलीय क्षेत्रों में प्रवासी पक्षी बड़ी संख्या में आते हैं। यह उनका अघोषित अभयारण्य है। यूरोप, साइबेरिया, बर्मा और बांग्लादेश से पक्षी यहाँ पहुँचते हैं। जलाशय की मछलियाँ, गांव की नम भूमि और जैव विविधता इन्हें आकर्षित करती है। Gadwall, marsh sandpiper, common sandpiper, common greenshank, common redshank बड़ी संख्या में यहाँ आते हैं। साथ ही स्थानीय पक्षियों की 50 से अधिक प्रजातियाँ यहाँ पाई जाती हैं। गिधवा परसदा में स्थानीय पक्षी lesser whistling duck, common coot, black headed ibis तथा ओपन बिल स्टॉर्क बड़ी संख्या में है। यूरोप से कॉमन पोचर्ड आते हैं जो यहाँ ब्रीडिंग तो नहीं करते पर सर्दियाँ यहीं बिताते हैं। नॉर्दर्न पिनटेल यूरोप से लेकर अफ्रीका तक जाते हैं, बीच में कुछ समय यहाँ गुजारते हैं। यहाँ आने वाले फेरेजिनस पोचर्ड वैश्विक स्तर पर संकट में हैं। छत्तीसगढ़ में इक्यावन ऐसे स्थल हैं जहाँ प्रवासी पक्षी सर्दियाँ बिताने आते हैं। इनमें से गिधवा और परसदा क्षेत्र का चयन पक्षी अभयारण्य के लिए किया गया है। गिधवा के ग्रामीण तालाब और जलाशय में पहुंचने वाले पक्षियों की दिन रात सुरक्षा करते हैं। यहाँ पक्षियों का शिकार संभव नहीं है। गांव वाले उन पर आर्थिक दंड लगाते हैं। वन विभाग के अफसर इस गांव की मिसाल देते हैं। यही वजह है कि इसे पक्षी विहार घोषित किया गया है। पहला पक्षी महोत्सव भी यहीं मनाया जा रहा है। इसके साथ ही इस अंचल में प्रदेश का पहला पक्षी अभयारण्य स्थापित करने का मार्ग प्रशस्त हो गया है।